नमस्कार, मेरा नाम TAPAN DESHMUKH है और इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के महत्वपूर्ण व्यक्तित्वों के बारे में। इस वीडियो में विशेषतः मध्यकालीन राजाओं पर जोर दिया गया है व उनसे संबंधित महत्वपूर्ण योगदानों पर बात की गई है। तो आइए हम बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में। हमारी सूची में सबसे पहला नाम यशोधर्मन का है। यशोधर्मन को विष्णुधर्मन के नाम से भी जाना जाता है। वे गुप्त राजाओं का सेनापति था और उसने हुणों को हराया था। वे औलिकर वंश से संबंध रखता था और उसके द्वारा हुण राजा मिहिरकुल को हराया गया था। उसने पाँच सौ पंद्रह ईस्वी से लेकर पाँच सौ पैंतालीस ईस्वी तक राज किया और ऐसा माना जाता है कि पाँच सौ बत्तीस ईस्वी का वर्ष उसके साम्राज्य का सबसे गौरव गौरवशाली वर्ष था। अगर आपको परीक्षा में सवाल आता है कि मंदसौर के सौंदनी गांव में किसके शिलालेख प्राप्त हुए हैं या हमें यशोधर्मन के बारे में कैसे जानकारी प्राप्त होती है, तो आप लिख सकते हैं कि मंदसौर के सौंदनी गांव से उसका शिलालेख मिला है, जिससे पता चलता है कि उसके साम्राज्य के समय क्या स्थितियां थी और उसने किन किन से लड़ाई लड़ी। दूसरा, यह जो शिलालेख है यह संस्कृत भाषा में लिखा गया है और इसकी लिपि जो है वो ब्राह्मी है। यह ब्राह्मी जो आपको नेट पे उपलब्ध ब्राह्मी के दस्तावेज मिलेंगे उससे थोड़ी सी भिन्न है और इसे पढ़ने में आपको कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। हमारी सूची में अगला नाम नागभट्ट का है। नागभट्ट गुर्जर प्रतिहार वंश के पहले राजा थे। वह इनकी राजधानी अवंतिका थी। अवंतिका को वर्तमान में उज्जैन के नाम से जाना जाता है और ये वही राजा हैं जिन्हें राजा हरिश्चंद्र भी कहा जाता है। नागभट्ट ने नवीं शताब्दी में अरबों से लोहा लिया, वह उन्हें परास्त किया था। इनके समकालीन अरब शासक जुनैद थे और यह इतिहास यह बताता है कि जुनैद को मालवा में सफलता नहीं मिली थी, पर ये पर नागभट्ट पहले राष्ट्रकूट राजा दंतिदुर्ग से युद्ध में हार गए थे और इनका राज सात सौ साठ ईस्वी तक चला। ऐसी भी जानकारी है कि इनकी मृत्यु सात सौ अस्सी ईस्वी में हुई थी। नागभट्ट प्रथम के बाद एक और महत्वपूर्ण राजा हैं जो उन्हीं के नाम से जाने जाते हैं, पर वे गुर्जर प्रतिहार वंश के चौथे वंशज थे। उनका नाम नागभट्ट द्वितीय था। इनके पिताजी का नाम वत्सराज था और इनकी माता का नाम सुंदरी देवी था। इन्होंने आठ सौ पाँच ईस्वी से आठ सौ तैंतीस ईस्वी तक राज किया। वह अपने राज्यकाल के दौरान इन्होंने कलिंग, मत्स्य, विदर्भ, तुर्कों और कन्नौज राज्य को हराया। उन्होंने मुस्लिम आक्रमण का सफलतापूर्वक सामना किया व उसका प्रतिरोध किया। इतिहास के हिसाब से इन्हें सौराष्ट्र के राष्ट्रकूट राजा गोविंद द्वितीय ने हराया था और इतिहासकार ओझा की माने तो ये वही राजा हैं जिनके द्वारा पुष्कर लेक बनवाया गया था।
गुर्जर प्रतिहार वंश में एक अत्यंत प्रभावी और महत्वपूर्ण राजा हुए मिहिर भोज। मिहिर भोज विष्णु के उपासक थे और उन्होंने इसी कारण से आदिवराह की उपाधि को धारण किया था। इनका राज्य आठ सौ छत्तीस से आठ सौ पिचासी ईस्वी तक रहा और इन्हें भोज प्रथम के नाम से भी जाना जाता है। मिहिर भोज का मिहिर भोज की सीमा दक्षिण में नर्मदा नदी तक, उत्तर पश्चिम में सतलज तक और पूर्व में बंगाल तक फैली हुई थी। इन्होंने बंगाल के पाल राजा देवपाल को हराया था और इनके द्वारा कई मंदिरों का निर्माण भी किया गया, जिसमें तेली का मंदिर महत्वपूर्ण है और यह ग्वालियर में स्थित है। आपको कभी अगर यह सवाल आता है कि आदिवरा के नाम से कौन से गुर्जर प्रतिहार राजा को जाना जाता है, तो आप ये जवाब दे सकते हैं कि मिहिर भोज को आदिवरा के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है तेली का मंदिर कहाँ स्थित है, तो आप बता सकते हैं कि तेली का मंदिर ग्वालियर में स्थित है और इसे गुर्जर प्रतिहार वंश के मिहिर भोज ने बनवाया है। मिहिर भोज के बाद इनकी गद्दी पर इनके बेटे महेंद्रपाल आसीन हुए। अब हम बात करते हैं यशोवर्मन के बारे में। यशोवर्मन चंदेल राजा थे। वह इनके पिता का नाम हर्ष था। इन्होंने पच्चीस वर्षों तक शासन किया। वह इन्होंने बुंदेलखंड और उत्तर प्रदेश के बहुत बड़े हिस्से पर राज किया। इनके द्वारा खजुराहो में लक्ष्मण का मंदिर बनाया गया था। अगर आपसे परीक्षा में सवाल आता है कि लक्ष्मण का मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था, तो आप बता सकते हैं कि इसका निर्माण चंदेल राजा यशोवर्मन द्वारा किया गया था। धंग और धंगदेव नाम से चंदेल वंश के एक राजा प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने नौ सौ पचास ईस्वी से नौ सौ निन्यानवे ईस्वी तक इस राजवंश पर राज किया। इनके द्वारा खजुराहो में विश्वनाथ मंदिर बनाया गया था और इन्होंने चवालीस वर्षों तक चंदेल वंश की राजसत्ता को संभाला। धंगदेव के बाद चंदेल वंश में विद्याधर राजा हुए और इन्होंने एक हज़ार तीन ईस्वी से एक हज़ार पैंतीस ईस्वी तक राज किया। मुस्लिम इतिहासकार इन्हें चंद्र और विदा के नाम से जानते हैं। अली इब्न अल अथीर के अनुसार इन्होंने भारत के सबसे बड़े भूभाग पर राज किया और दस्तावेज बताते हैं कि इन्होंने मोहम्मद गजनवी का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया और कई इतिहासकारों के की जानकारी के अनुसार इनके और मोहम्मद गजनवी के मध्य कई संधियां हुई थी और गजनवी जाते समय मोहम्मद गजनवी इन्हें पंद्रह किले सौंप गया था। इन्होंने खजुराहो में कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण कराया। यहाँ एक जानकारी अत्यंत महत्वपूर्ण है कि अली इब्न अल अथीर का जन्म ग्यारह सौ साठ में हुआ था और विद्याधर और यह इतिहासकार समकालीन नहीं है। अली इब्न अल अथीर ने यह इतिहास बाद में लिखा है और वे विद्याधर के समय जीवित नहीं थे, तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो। और अगर आपसे यह सवाल पूछा जाए कि कंदरिया महादेव मंदिर किसने बनवाया है, तो आप इसका जवाब दे सकते हैं कि चंदेल वंश के राजा विद्याधर ने इसका निर्माण करवाया था।
हमारी सूची में अगला नाम अत्यंत महत्वपूर्ण है और यह नाम है राजा भोज का। राजा भोज परमार वंश से संबंध रखते हैं और इन्होंने मध्य प्रदेश के बड़े भूभाग पर एक हज़ार दस ईस्वी से एक हज़ार पचपन ईस्वी तक राज किया। इन्हीं के द्वारा मध्य प्रदेश के धार जिले में संस्कृत विद्यालय भोजशाला की स्थापना की गई। वह इन्हीं के द्वारा भोजपुर का मंदिर बनवाया गया। इनके साहित्य, विज्ञान और वास्तुकला के ग्रंथ अत्यंत प्रसिद्ध हैं और महत्वपूर्ण हैं। इनके द्वारा उदाहरण के तौर पे भुजबल भीम जो एस्ट्रोलॉजी से संबंधित है, चारुचार्य जो पर्सनल हाइजीन से संबंधित है, शालिहोत्र जो घोड़ों के रोगों व इसके उपचार से संबंधित है, तत्व प्रकाश जो शैव विचारधारा से संबंधित है और सम्रांगण सूत्रधार जो आर्किटेक्चर से संबंधित है, जैसे अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना की गई। एक और जानकारी जो बहुत कम लोग जानते हैं राजा भोज के बारे में कि राजा भोज ने जल संरक्षण को लेके अद्भुत कार्य किए हैं और इस कार्य में बंजारों का बहुत बड़ा योगदान है। तो जो भोपाल में आप जो तालाब देखते हैं वह बंजारों की मदद से राजा भोज ने तैयार करवाए हैं। राजा भोज के समकालीन एक और महत्वपूर्ण राजा हैं जिनका नाम लक्ष्मी कर्ण है। इन्हें कर्ण के नाम से भी जाना जाता है। इनका राज्य एक हज़ार इकतालीस ईस्वी से एक हज़ार अठहत्तर ईस्वी तक रहा। यह कालीचूरी हैहय चेडी वंश से संबंधित है और आप कालीचूरी वंश कर्नाटक से कंफ्यूज ना हो। कालीचूरी वंश दो भागों में बटा हुआ था, एक तो मध्य भारत में था और दूसरे इनके वंशज जो कर्नाटक में बसे हुए हैं। तो ये दो अलग अलग वंश हैं। ये त्रिपुर त्रिपुरी के से इनका उदय होता है। त्रिपुरी वर्तमान में जबलपुर के नाम से जाना जाता है और यह बुंदेलखंड के समीप का इलाका है। लक्ष्मी कर्ण ने राजा भोज के वंश को नुकसान पहुंचाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और राजा भोज की मृत्यु के बाद इन्होंने मालवा का इलाका उनसे छीन लिया। आ, काफी समय बाद राजा भोज के भाई उदयादित्य ने इसे वापस लक्ष्मी कर्ण से छीन लिया था। लक्ष्मी कर्ण द्वारा भी महत्वपूर्ण मंदिरों का निर्माण करवाया गया। लक्ष्मी कर्ण के द्वारा वाराणसी में कर्ण मेरु मंदिर का निर्माण करवाया गया था जो शिव को समर्पित था। उसके द्वारा एक घाट का निर्माण भी इलाहाबाद में करवाया गया था और लक्ष्मी कर्ण ने अमरकंटक में कर्ण मंदिर का निर्माण करवाया था। लक्ष्मी कर्ण के पश्चात चंदेल वंश में हमीर वर्मन का जन्म हुआ। हमीर वर्मन नाम आपको सुनने में थोड़ा अजीब लग सकता है क्योंकि हमीर शब्द ना हिंदी से है ना संस्कृत से है। यह हमीर शब्द कहीं ना कहीं फारसी का प्रतीत होता है। तो बहुत से इतिहासकारों का इस पर मतभेद है, पर यह सुनने में लगता है कि यह फारसी से ही लिया गया है और इसमें फारसी और हिंदी नामों की झलक है या आप कहें संस्कृत नाम की झलक है।
हमीर वर्मन ने बारह सौ अट्ठासी ईस्वी से तेरह सौ ग्यारह ईस्वी तक राज किया और इन्होंने भोज वर्मन की गद्दी को संभाला। इन्हें अलाउद्दीन खिलजी द्वारा एक युद्ध में हरा दिया गया था। वह ये उस युद्ध में अपना बहुत बड़ा हिस्सा अपने राज्य का खो बैठे थे। इन सब बातों की जानकारी चरखरी ताम्रपत्र, सती स्तंभ जो बामनी दमोह जिले में प्राप्त मिले हैं और अजयगढ़ के सती स्तंभ के इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि हमीर वर्मन के राज्य की स्थिति क्या थी, वो किन युद्धों में लड़े और उन्होंने कितने साल तक राज किया। हमीर वर्मन के बाद देवपाल परमार वंश के एक महत्वपूर्ण राजा हैं। यह उल्लेखनीय है कि देवपाल का संबंध किसी शाही परिवार से नहीं था, फिर भी वह राजगद्दी पर सत्तारूढ़ हुए और इनके द्वारा भिलसा में इल्तुतमिश को हराया गया था। इसके पहले यह भिलसा को इल्तुतमिश के हाथों हार चुके थे और बाद में यह भिलसा को वापस जीते। इस युद्ध के दौरान इनके द्वारा दिल्ली के मुस्लिम राज्यपाल की हत्या कर दी गई थी और देवपाल के बाद इनके बेटे गद्दी पे बैठे और उनके बाद महाकाल देव परमार वंश के आखिरी राजा हुए। इन्हें भोज द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है। इतिहासकारों के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी से एक युद्ध के समय वे हार गए थे और अलाउद्दीन खिलजी ने ही उन्हें मौत के घाट उतार दिया था और इसी प्रकार महान परमार वंश का अंत हो गया। इसके बाद ऐसे कोई राजा ज्ञात नहीं है जो परमार वंश के कहलाए जाते हों। धार के पवारों का संबंध परमारों से कैसे है यह अभी तक सिद्ध नहीं हुआ है, तो हम ये नहीं कह सकते कि धार के पवार और परमार वंश का कोई सीधा संबंध है। तो अगर यह सवाल आता है कि परमार वंश के आखिरी राजा कौन थे, तो आप यह लिख सकते हैं कि महाकाल देव है। आप प्लीज धार के राजा और भोज वंश के परमार राजाओं में कंफ्यूज ना हो। मैं आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए यह जानकारी उपयोगी सिद्ध होगी। हमारे अगले वीडियो में हम मध्य प्रदेश में जन्मे राजनीति से जुड़े हुए, खेल जगत से जुड़े हुए, साहित्य से जुड़े हुए महत्वपूर्ण लोगों के विषय में बात करेंगे। धन्यवाद।